हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तराखंड करंट अफेयर्स के बारे में। और उत्तराखंड करंट अफेयर के अंतर्गत आज हमने एक महत्वपूर्ण टॉपिक उठाया है, उत्तराखंड में वर्तमान में कौन क्या है, यानी कि वर्तमान में जो भी हमारी करंट नियुक्तियां हुई हैं या जिन भी विभागों के अध्यक्ष चेंज हुए हैं या जो भी हमारे राज्य में विभिन्न पद होते हैं, विभिन्न विभागों के अंतर्गत पद होते हैं जो कि आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहते हैं, जिनमें जो भी परिवर्तन हुए हैं उन सभी परिवर्तनों के बारे में हम बात करेंगे। और ये जो रिकॉर्ड है आपका 1 अगस्त 2021 तक के आधार पर बना हुआ है। अगर इसके बाद कोई अन्य नियुक्तियां चेंज होती हैं तो वो मैं आपको करंट अफेयर्स के सेक्शन में करा दूंगा, लेकिन यहाँ पर हम बात करेंगे उत्तराखंड में कौन क्या है। और यहाँ से दोस्तों हर एग्जाम में एक या दो प्रश्न या दो से तीन प्रश्न पूछे ही पूछे जाते हैं, भले ही आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, UKSSSC की कर रहे हो या फिर यूकेपीएससी कर रहे हैं। खासकर दोस्तों सचिवालय सुरक्षाकर्मी कनिष्ठ सहायक 746 पद, Vdo vpdo सहित 854 पद, पटवारी लेखपाल के एग्जाम्स के लिए ये जो वीडियो है बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है। यहाँ से आपको एक से दो या दो से तीन प्रश्न एग्जाम में जरूर देखने को मिलेंगे, इसलिए आपको इस वीडियो के अच्छे से नोट्स बनाने हैं। और यहाँ पर हमने लगभग लगभग सभी नियुक्तियां कवरअप की हैं जो कि एग्जाम में पूछी जाती रही हैं। और दोस्तों वीडियो आपको पूरा देखना है, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो आपको लाइक भी करनी है, कमेंट भी जरूर कीजिएगा और अपनी दोस्तों के साथ भी वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने हमारी Application डाउनलोड नहीं करी हुई है तो प्ले स्टोर से आप हमारी application Uttarakhand GK very easy trick जरूर डाउनलोड कर लें। और साथ ही आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप और फेसबुक ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो को। और वन लाइनर तौर पर यह वीडियो है, शॉर्ट करंट अफेयर्स है, दो से तीन प्रश्न दोस्तों आपको यहाँ से एग्जाम में देखने को जरूर मिलेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न है, वर्तमान में उत्तराखंड के राज्यपाल कौन है, यानी कि उत्तराखंड के वर्तमान राज्यपाल कौन है दोस्तों, वह है बेबी रानी मौर्य जी, जो कि उत्तराखंड के कौन से नंबर की राज्यपाल हैं, सातवें नंबर की राज्यपाल हैं। और महिलाओं की श्रेणी में बात की जाए तो उत्तराखंड की दूसरी महिला राज्यपाल है कौन, बेबी रानी मौर्य जी। तो यहीं से एक प्रश्न आता है कि उत्तराखंड की पहली महिला राज्यपाल कौन थी, तो वो थी दोस्तों कौन, मार्गरेट अल्वा जी। और यह प्रश्न एग्जाम में UKSSSC और यूकेपीएससी दोनों के द्वारा पहले ही पूछा जा चुका है। अब यहीं से दोस्तों एक प्रश्न आता है कि उत्तराखंड के वर्तमान राज्यपाल तो बेबी रानी मौर्य जी है, तो उत्तराखंड के प्रथम राज्यपाल कौन थे, तो प्रथम राज्यपाल थे दोस्तों कौन, सुरजीत सिंह बरनाला जी। कौन थे, सुरजीत सिंह बरनाला जी थे। ये प्रश्न भी 3 से 4 बार पहले एग्जाम में पूछा जा चुका है। अभी दोस्तों हाल ही में एक एग्जाम पेपर हुआ था, वहां पर डायरेक्टली ये प्रश्न पूछ दिया गया था कि उत्तराखंड के छठे राज्यपाल कौन थे, सिक्स्थ नंबर के राज्यपाल कौन थे, तो वो थे के के पॉल। कौन थे, के के पॉल जी या के के पाल जी क्या थे, उत्तराखंड के सिक्स नंबर के राज्यपाल थे। तो आपको ये राज्यपालों का क्रम भी याद होना चाहिए। पहले राज्यपाल थे सुरजीत सिंह बरनाला, दूसरे थे दोस्तों सुदर्शन अग्रवाल जी, तीसरे थे बी एल जोशी जी, चौथी थी हमारी मार्गरेट अल्वा जी जो कि उत्तराखंड राज्य की प्रथम महिला राज्यपाल भी थी, पांचवें थे अजीज कुरैशी जी, छठे राज्यपाल थे कृष्णकांत कौल जी और सातवीं हमारी वर्तमान राज्यपाल है जो कि 26 अगस्त 2018 से अभी तक बनी हुई है, वह है बेबी रानी मौर्य जी। इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, यहाँ से अलग अलग प्रकार के प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अगला हमारा प्रश्न है कि वर्तमान में उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन हैं, यानी कि वर्तमान में उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी जी। और पुष्कर सिंह धामी जी उत्तराखंड के कौन से नंबर के मुख्यमंत्री है दोस्तों? तो वे ग्यारहवें नंबर के मुख्यमंत्री हैं। कौन से नंबर के मुख्यमंत्री हैं? ग्यारहवें नंबर के मुख्यमंत्री हैं। इनसे पहले दोस्तों दसवें नंबर के मुख्यमंत्री कौन थे? वो थे तीरथ सिंह रावत जी। इनसे पहले नौवें नंबर के मुख्यमंत्री कौन थे? वो थे त्रिवेंद्र सिंह रावत जी। और उत्तराखंड की जो ये चौथी विधानसभा है, चौथी विधानसभा एकमात्र ऐसी विधानसभा है उत्तराखंड की अभी तक जिसमें तीन मुख्यमंत्री परिवर्तन परिवर्तित हो चुके हैं। और उत्तराखंड राज्य के वर्तमान मुख्यमंत्री हमारे पुष्कर सिंह धामी जी, जो कि उत्तराखंड राज्य के ग्यारहवें मुख्यमंत्री हैं। कार्यकाल के अनुसार, व्यक्तियों के अनुसार ये क्या है, उत्तराखंड के दसवें मुख्यमंत्री हैं, लेकिन आप ग्यारहवें ही डायरेक्टली याद रखिएगा। इसी के साथ आपको याद रखना है कि पुष्कर सिंह धामी जी कौन सी विधानसभा सीट से विजित होकर आए हैं, तो पुष्कर सिंह धामी जी खटीमा विधानसभा सीट से विधायक थे और अभी इन्हें उत्तराखंड राज्य का मुख्यमंत्री बना दिया गया है। और उत्तराखंड के सबसे युवा मुख्यमंत्री भी कौन है? वो है पुष्कर सिंह धामी जी। याद रखना दोस्तों, उत्तराखंड के सबसे युवा मुख्यमंत्री कौन है? पुष्कर सिंह धामी जी हैं। कार्यकाल के अनुसार ग्यारहवें हैं, व्यक्तिगत रूप से उत्तराखंड के दसवें मुख्यमंत्री हैं, खटीमा विधानसभा सीट से विजयी हुए हैं। अब उत्तराखंड के वर्तमान मुख्यमंत्री तो कौन है? पुष्कर सिंह धामी जी हैं। यहीं से प्रश्न बनता है कि उत्तराखंड के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो उत्तराखंड के प्रथम मुख्यमंत्री थे कौन? नित्यानंद स्वामी जी। कौन थे? नित्यानंद स्वामी जी। या अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि उत्तराखंड के प्रथम अंतरिम मुख्यमंत्री कौन थे, अंतरिम सरकार गठित हुई थी क्योंकि चुनाव बिना चुनाव के सरकार गठित हुई थी, इसी कारण अंतरिम मुख्यमंत्री भी कभी कभी पूछ लिया जाता है, तो वो थे नित्यानंद स्वामी जी। और अगला दोस्तों एक और प्रश्न यहाँ से बनता है कि उत्तराखंड के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन थे? निर्वाचित यानी कि जो चुनाव के द्वारा मत देकर चुने गए हैं, जनता के द्वारा जिन्हें चुना गया है, वो थे विकास पुरुष नारायण दत्त तिवारी जी। ओवरऑल नारायण दत्त तिवारी जी उत्तराखंड राज्य के तीसरे मुख्यमंत्री थे, लेकिन निर्वाचित मुख्यमंत्री के क्रम में पूछा जाएगा तो ये प्रथम मुख्यमंत्री थे। बहुत बार दोस्तों यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है कि उत्तराखंड राज्य के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन थे, तो बहुत सारे अभ्यर्थी उसमें नित्यानंद स्वामी करके आ जाते हैं, तो आपको इस चीज का विशेष ध्यान देना है कि प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री थे कौन? नारायण दत्त तिवारी जी। जबकि प्रथम मुख्यमंत्री या प्रथम अंतरिम मुख्यमंत्री कौन थे? वो थे नित्यानंद स्वामी जी थे। वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? पुष्कर सिंह धामी जी हैं, जो कि उत्तराखंड राज्य के सबसे युवा मुख्यमंत्री हैं और खटीमा विधानसभा सीट से विजित विधायक के रूप में ये थे और अभी इन्हें वर्तमान में क्या बना दिया गया है? उत्तराखंड राज्य का मुख्यमंत्री बना दिया गया है। अगला और बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न आपका, जो कि एग्जाम में बहुत बार पूछा गया दोस्तों, कि वर्तमान में उत्तराखंड के मुख्य न्यायाधीश कौन है, यानी कि चीफ जस्टिस कौन है उत्तराखंड हाईकोर्ट के? तो ये है दोस्तों कौन? आर एस चौहान जी, राघवेंद्र सिंह चौहान जी, जो कि उत्तराखंड राज्य के ग्यारहवें मुख्य न्यायाधीश हैं। कौन से नंबर के दोस्तों?
ग्यारहवें मुख्य न्यायाधीश हैं। अब उत्तराखंड राज्य का उच्च न्यायालय यानी कि हाईकोर्ट दोस्तों कहाँ स्थित है? तो उत्तराखंड राज्य का हाईकोर्ट नैनीताल में स्थित है। और उत्तराखंड राज्य के हाईकोर्ट का गठन कब हुआ था? 9 नवंबर सन 2000 को। 9 नवंबर सन 2000 को देश के बीसवें न्यायालय के रूप में, बीसवें उच्च न्यायालय के रूप में नैनीताल हाईकोर्ट का गठन किया गया था। वर्तमान में पूरे भारत में कितने उच्च न्यायालय हैं दोस्तों? 25 उच्च न्यायालय या हाईकोर्ट हैं, जिसमें से बीसवें उच्च न्यायालय के रूप में नैनीताल हाईकोर्ट का गठन 9 नवंबर सन 2000 को किया गया था, जिसके वर्तमान मुख्य न्यायाधीश है कौन? राघवेंद्र सिंह चौहान जी। अब यहीं से आपका प्रश्न बनता है दोस्तों कि उत्तराखंड हाईकोर्ट के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे अशोक अभेंद्र देसाई जी। यह प्रश्न भी चार से पांच बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि उत्तराखंड राज्य के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो वो थे अशोक अभेंद्र देसाई जी। और वर्तमान मुख्यमंत्री, वो वर्तमान न्यायाधीश कौन है? वो है राघवेंद्र सिंह चौहान जी। और कौन से नंबर के न्यायाधीश हैं? तो ग्यारहवें नंबर के न्यायाधीश हैं। इन्होंने रमेश रंगनाथन जी का स्थान लिया और कार्यकारी में इन्होंने रवि मलिमथ का स्थान ग्रहण किया था। प्रथम न्यायाधीश कौन थे? अशोक अभेंद्र देसाई थे। अब उत्तराखंड हाईकोर्ट में कुल जजों की संख्या कितनी है दोस्तों? तो नौ तो परमानेंट हैं और दो हमारे एडिशनल। टोटल जजों की संख्या यहाँ पे कितने जज प्रस्तावित हैं? ग्यारह, ठीक है। नौ में से भी दोस्तों आठ तो हमारे मुख्य न्यायाधीश होते हैं, मतलब न्यायाधीश होते हैं, और एक हमारे क्या होते हैं इसमें मुख्य न्यायाधीश होते हैं। आठ तो न्यायाधीश होते हैं हाईकोर्ट के, एक मुख्य न्यायाधीश होते हैं और दो एडिशनल जज जो कि अतिरिक्त कार्यभार को संभाले होते हैं। टोटल जजों की संख्या पूछेगा तो वो है ग्यारह। तो एक पेज हमने देखिए कितने प्रश्न बात कर लिए हैं और बहुत सारे प्रश्न यहाँ से एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि वर्तमान में या उत्तराखंड में वर्तमान पुलिस महानिदेशक कौन है? तो वर्तमान में हमारे पुलिस महानिदेशक हैं अशोक कुमार जी। अशोक कुमार जी पुलिस महानिदेशक यानी कि डीजीपी कौन है? अशोक कुमार जी है। और अशोक कुमार जी उत्तराखंड के कौन से नंबर के पुलिस महानिदेशक हैं? तो ये ग्यारहवें नंबर के पुलिस महानिदेशक हैं। देखिए दोस्तों कैसा, देखिए मुख्यमंत्री ग्यारहवें नंबर का है, मुख्य न्यायाधीश ग्यारहवें नंबर का है, और जो पुलिस महानिदेशक है ये भी हमारे क्या है, ग्यारहवें नंबर के ही हैं, जिनका नाम है अशोक कुमार जी। इन्होंने किनका स्थान लिया है? इन्होंने अनिल रतूड़ी जी का स्थान लिया है। इससे पहले पुलिस महानिदेशक कौन थे? अनिल रतूड़ी जी थे। अब यहीं से दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न हमारे सामने उछल के आता है कि उत्तराखंड के प्रथम पुलिस महानिदेशक कौन थे? तो वो थे अशोक कांत शरण जी। अशोक कांत शरण जी थे। तो उत्तराखंड के वर्तमान पुलिस महानिदेशक अशोक कुमार जी हैं और ये उत्तराखंड राज्य के अभी वर्तमान में हमारे ग्यारहवें पुलिस महानिदेशक हैं, जिन्होंने अनिल रतूड़ी जी का स्थान लिया है। और उत्तराखंड के प्रथम पुलिस महानिदेशक कौन थे? ये थे अशोक कांत शरण जी। अगला और बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है कि उत्तराखंड के मुख्य सचिव कौन है, यानी कि वर्तमान में उत्तराखंड के मुख्य सचिव कौन है? तो वह है सुखवीर सिंह सिंधु जी। कौन है? सुखवीर सिंह सिंधु जी वर्तमान में उत्तराखंड राज्य के मुख्य सचिव हैं। इन्होंने किसका स्थान लिया है? इन्होंने ओम प्रकाश का स्थान लिया है। और सुखवीर सिंह सिंधु जी उत्तराखंड राज्य के सत्रहवें मुख्य सचिव हैं। कौन से नंबर के हैं? सत्रहवें मुख्य सचिव हैं। अब यहीं से प्रश्न आता है कि उत्तराखंड राज्य के प्रथम मुख्य सचिव कौन थे? तो उत्तराखंड राज्य के प्रथम मुख्य सचिव थे दोस्तों अजय विक्रम सिंह जी। अजय विक्रम सिंह जी उत्तराखंड राज्य के प्रथम मुख्य सचिव थे। प्रथम अजय विक्रम सिंह जी। वर्तमान मुख्य सचिव कौन है? वो है सुखवीर सिंह संधू, यानी कि एस एस सिंधु जी हैं और इससे पहले कौन थे सोलहवें नंबर के? वो थे ओम प्रकाश जी। इतने पॉइंट आपको यहाँ से नोट डाउन करने हैं। अगला प्रश्न दोस्तों कि उत्तराखंड के पांचवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? तो वह है इंदु कुमार पांडे जी, यानी कि आई के पांडे जी हमारे उत्तराखंड के पांचवें वित्त आयोग के अध्यक्ष है। कौन? आई के पांडे जी। अब दोस्तों यहीं से आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि उत्तराखंड राज्य वित्त आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? अगर प्रथम अध्यक्ष पूछा जाएगा आपसे तो वो जाएंगे कौन? आर के दर। कौन? आर के दर जी उत्तराखंड राज्य के प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष थे। लेकिन अभी वर्तमान में पांचवा वित्त आयोग चल रहा है राज्य का, तो पांचवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? वो है आई के पांडे जी, यानी कि इंदु कुमार पांडे जी हैं। याद रखना है दोस्तों आपको, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और प्रथम वित्त आयोग का गठन कब हुआ था उत्तराखंड राज्य में? 2001 में हुआ था। और आर के दर इसके क्या बने थे? अध्यक्ष बने थे प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष। और पांचवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? इंदु कुमार पांडे जी हैं। अगला हमारा महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि उत्तराखंड के मुख्य सूचना आयुक्त कौन बने हैं? देखिए दोस्तों आज मैं एक अगस्त को एक वीडियो बना रहा हूं, तो एक अगस्त के बाद में जितने भी परिवर्तन होंगे वो मैं कमेंट बॉक्स में नीचे पिन कर दूंगा, तो आप कमेंट बॉक्स भी जरूर देख, देख लें वीडियो को कंप्लीट करने के बाद में। अगला हमारा ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि उत्तराखंड के मुख्य सूचना आयुक्त कौन है, यानी कि उत्तराखंड के वर्तमान में मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? यह है दोस्तों कौन? जेपी ममगई जी। कौन है? जेपी ममगई जी उत्तराखंड राज्य के वर्तमान में मुख्य सूचना आयुक्त हैं। इससे पहले बहुत लंबे समय तक दोस्तों शत्रुघ्न सिंह जी उत्तराखंड राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त रह चुके हैं। इन्होंने किसका स्थान लिया है? इन्होंने शत्रुघ्न सिंह जी का स्थान लिया है। अब यहीं से एक और प्रश्न आता है दोस्तों कि उत्तराखंड में प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त कौन थे? वो थे आर एस टोलिया जी। प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त आर एस टोलिया जी थे। वर्तमान में मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? वो है जेपी ममगई जी, जिन्होंने शत्रुघ्न सिंह जी का स्थान लिया है। और ये क्वेश्चन भी आपको दोस्तों डायरेक्टली याद रखना है, एग्जाम में निश्चित ही आपका यहाँ से एक या दो प्रश्न पूछने के चांसेज बने रहते हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि उत्तराखंड राज्य के वर्तमान में मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? तो वर्तमान में उत्तराखंड राज्य के मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन? चंद्रशेखर भट्ट जी। कौन है? चंद्रशेखर भट्ट जी हैं। अब यहीं से प्रश्न बनता है कि उत्तराखंड राज्य के प्रथम मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे? तो प्रथम थे कौन? दुर्गेश जोशी जी। इंपोर्टेंट है दोस्तों, वर्तमान मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? चंद्रशेखर भट्ट जी हैं। और प्रथम मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे? वो थे दुर्गेश जोशी जी। और अभी भारत के संदर्भ में पूछा जाए कि भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? तो वह है दोस्तों कौन? सुशील चंद्रा जी। कौन है? सुशील चंद्रा जी हैं। तो मुख्य सचिव सुखबीर सिंह संधू जी हैं, पांचवें वित्त आयोग के अध्यक्ष इंदु कुमार पांडे जी हैं, अभी वर्तमान में मुख्य सूचना आयुक्त जेपी ममगई जी हैं और वर्तमान में मुख्य मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? चंद्रशेखर भट्ट जी हैं। सभी नियुक्तियां बहुत इंपोर्टेंट है और इसी के साथ साथ प्रथम भी इसके संबंध में बहुत इंपोर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि उत्तराखंड के वर्तमान में रजिस्ट्रार जनरल कौन है, यानी कि रजिस्ट्रार कौन है उत्तराखंड हाईकोर्ट के, ठीक है। तो यह है दोस्तों कौन? धनंजय चतुर्वेदी जी। कौन है? धनंजय चतुर्वेदी जी हैं। इनसे पहले हीरा बोनाल जी थे, ठीक है। और अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि उत्तराखंड हाईकोर्ट के प्रथम रजिस्ट्रार जनरल कौन थे? रजिस्ट्रार जनरल कर लीजिएगा, रजिस्ट्रार जनरल कौन थे? तो वो थे दोस्तों कौन? जी सी एम रावत जी। प्रथम थे जी सी एम रावत जी और वर्तमान में रजिस्ट्रार जनरल कौन है? वो है धनंजय चतुर्वेदी जी। अगला हमारा आज का प्रश्न है कि उत्तराखंड के वर्तमान महाधिवक्ता कौन है दोस्तों? तो एस एन बाबुलकर, सूर्य नारायण बाबुलकर हमारे उत्तराखंड राज्य के वर्तमान महाधिवक्ता हैं। और ये प्रश्न एग्जाम में दोस्तों बहुत बार पूछा गया है। इससे भी महत्वपूर्ण प्रश्न एग्जाम में पूछा जाता है जो कि फेवरेट क्वेश्चन है यूके ट्रिपल एस सी का, कि उत्तराखंड राज्य के प्रथम महाधिवक्ता कौन थे? तो वो थे कौन? मेहरबान सिंह गुसाई जी। याद रखना दोस्तों, उत्तराखंड राज्य के प्रथम महाधिवक्ता कौन थे? वो थे मेहरबान सिंह गुसाई जी। और वर्तमान में हमारे उत्तराखंड राज्य के महाधिवक्ता कौन है? वो है सूर्य नारायण बाबुलकर, एस एन बाबुलकर, जो कि दो हजार सत्रह से अभी तक हमारे महाधिवक्ता के पद पर बने हुए हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, उत्तराखंड के वर्तमान में कुमाऊं कमिश्नर कौन है? तो वर्तमान में कुमाऊं कमिश्नर है दोस्तों कौन? सुशील कुमार जी, जिन्होंने अभी हाल ही में अरविंद यांकी जी का स्थान ग्रहण किया है। और सुशील कुमार जी उत्तराखंड के मतलब कुमाऊं के पैंतालीसवें कुमाऊं कमिश्नर है। उत्तराखंड के पैंतालीसवें कुमाऊं कमिश्नर है कौन? सुशील कुमार जी। प्रथम कुमाऊं कमिश्नर कौन थे दोस्तों? ये थे हमारे ई गार्डनर साहब। कब? अठारह सौ पंद्रह में आप लोगों ने पढ़ा होगा। और वर्तमान में हमारे कुमाऊं कमिश्नर कौन है? वो है सुशील कुमार जी, जो कि पैंतालीसवें कुमाऊं कमिश्नर हैं और इन्होंने अरविंद यांकी जी का स्थान ग्रहण किया था। ठीक है, अगर कुमाऊं मंडल का गठन पूछा जाएगा या कुमाऊं कमिश्नरी का गठन सबसे पहले अठारह सौ पंद्रह में हुआ था दोस्तों, उसके बाद में अठारह सौ उनतालीस में पूर्ण रूप से इसका गठन किया गया था, फिर अठारह सौ चौवन पचपन में भी इसको मान्यता प्रदान की गई थी। तो ये तीन से चार सन कुमाऊं कमिश्नरी के मुख्यालय के रूप में। और कुमाऊं कमिश्नरी का प्रारंभिक मुख्यालय कहाँ पे था दोस्तों? ये अल्मोड़ा में स्थित था। उसके बाद अक्टूबर अठारह सौ पचपन में इसका मुख्यालय अल्मोड़ा से नैनीताल स्थानांतरित कर दिया गया। वर्तमान में कुमाऊं कमिश्नरी का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? नैनीताल में स्थित है। और वर्तमान कुमाऊं कमिश्नर है हमारे कौन? सुशील कुमार जी, जो कि अभी हाल ही में कुमाऊं कमिश्नर के पद पर नियुक्त हुए हैं। पैंतालीसवें कुमाऊं कमिश्नर ये हैं जिन्होंने अरविंद यांकी जी का स्थान ग्रहण किया है। प्रथम थे ई गार्डनर साहब। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों। अगला हमारा प्रश्न है कि वर्तमान में उत्तराखंड के गढ़वाल कमिश्नर कौन है? तो वर्तमान समय में उत्तराखंड के गढ़वाल कमिश्नर है रविनाथ रमन जी। कौन है? रविनाथ रमन जी हैं। और इन्होंने किसका स्थान ग्रहण किया है? तो बी आर सी पुरुषोत्तम जी का इन्होंने स्थान ग्रहण किया है। अब गढ़वाल कमिश्नरी की स्थापना कब हुई थी? 1969, उन्नीस सौ उनसत्तर में दोस्तों गढ़वाल कमिश्नरी की स्थापना हुई थी। और गढ़वाल कमिश्नरी का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है पौड़ी गढ़वाल में स्थित है गढ़वाल कमिश्नरी का मुख्यालय। ठीक है, और गढ़वाल कमिश्नरी के वर्तमान में गढ़वाल कमिश्नर कौन है? तो वह है दोस्तों रविनाथ रमन जी। इसी के साथ साथ दोस्तों चार धाम देवस्थानम बोर्ड के सीईओ कौन है? ये भी कौन है? रविनाथ रमन जी ही हैं। चार धाम देवस्थानम बोर्ड के सीईओ रविनाथ रमन जी। और वर्तमान में गढ़वाल कमिश्नर कौन है? ये भी दोस्तों रविनाथ रमन जी ही हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों कि उत्तराखंड में वर्तमान में मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन है? ठीक है, यानी कि मानवाधिकार आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो ये है दोस्तों कौन? विजय कुमार बिष्ट जी। वी के बिष्ट जी हमारे क्या है वर्तमान में उत्तराखंड मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं, जिन्होंने जगदीश भल्ला जी का स्थान लिया है। अब यहीं से अगर आपका प्रश्न पूछा जाता है कि उत्तराखंड में मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, तो प्रथम अध्यक्ष थे दोस्तों कौन? विजेंद्र जैन जी। प्रथम अध्यक्ष विजेंद्र जैन जी थे मानवाधिकार आयोग के। और वर्तमान अध्यक्ष कौन है? यह है विजय कुमार बिष्ट जी, वीके बिष्ट जी। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में वर्तमान समय में महिला आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो महिला आयोग के अध्यक्ष है कौन? विजया बड़थ्वाल जी। कौन है? विजया बड़थ्वाल जी महिला आयोग के अध्यक्ष हैं। वहीं आपसे अगर प्रश्न पूछा जाता है कि उत्तराखंड में महिला आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे या उत्तराखंड महिला आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, वो थे संतोष चौहान जी। प्रथम अध्यक्ष संतोष चौहान जी थी और अभी वर्तमान में हमारी अध्यक्ष कौन है? विजया बड़थ्वाल जी हैं। ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के वर्तमान में अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान समय में उत्तराखंड अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष है कौन? आर के जैन जी। कौन है? आर के जैन जी वर्तमान में उत्तराखंड अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष हैं। और अल्पसंख्यक आयोग का गठन कब हुआ था? तो 27 मई 2003 को दोस्तों हमारा अल्पसंख्यक आयोग का गठन हुआ था। और वर्तमान में अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो यह है दोस्तों कौन? आर के जैन जी। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी। अगला प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों। अगला हमारा प्रश्न है कि वर्तमान में एंग्लो इंडियन विधायक कौन है? तो यह है दोस्तों जॉर्ज आइवान ग्रेगरी मैन, ठीक है, जॉर्ज आइवान ग्रेगरी मैन। और प्रथम एंग्लो इंडियन विधायक कौन थे? ये थे आर गार्डनर साहब। देखिए दोस्तों, पहले आपको बताइए कि विधानसभा में राज्यपाल के द्वारा एक एंग्लो इंडियन की नियुक्ति की जाती थी, लेकिन वर्तमान में दोस्तों इसे हटा दिया गया है 104वें संविधान संशोधन के तहत। और अब अगली बार से एंग्लो इंडियन की नियुक्ति नहीं की जाएगी। पहले हम कहते थे कि 70 विधानसभा सीट प्लस एक निर्वाचित होती थी, सॉरी सत्तर निर्वाचित होती थी और एक मनोनीत होती थी। ये मनोनीत सीट राज्यपाल मनोनीत करता था और वर्तमान में यही मनोनीत जो सीट होती है इसे हम एंग्लो इंडियन सीट कहते हैं, जिस पर विधायक कौन है? जॉर्ज आइवान ग्रेगरी मैन है। लेकिन वर्तमान में जो एंग्लो इंडियन आरक्षण था इसको समाप्त कर दिया गया है। लेकिन फिर भी आपको याद रखना है कि वर्तमान में एंग्लो इंडियन विधायक कौन है? वो है जॉर्ज आइवान ग्रेगरी मैन जी। और प्रथम एंग्लो इंडियन विधायक कौन थे? ये थे आर गार्डनर साहब। बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों। अगला हमारा प्रश्न है कि उत्तराखंड में वर्तमान समय में यूके ट्रिपल एस सी यानी कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, जिनके एग्जाम्स की आप तैयारी कर रहे हैं, उसके अध्यक्ष कौन है? तो हैं एस राजू जी, ठीक है, एस राजू जी इनके वर्तमान में अध्यक्ष हैं। यूके ट्रिपल एस सी की स्थापना हुई थी 2014 में और यूके ट्रिपल एस सी यानी कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? वो थे आर बी एस रावत जी। कौन थे? आर बी एस रावत जी थे। अगला क्वेश्चन, उत्तराखंड में वर्तमान में उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के वर्तमान अध्यक्ष हैं मेजर जनरल आनंद सिंह रावत जी। कौन है? मेजर जनरल आनंद सिंह रावत जी उत्तराखंड राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष हैं। अब यहीं पर दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न यह है कि उत्तराखंड राज्य लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे एन पी नवानी जी। कौन थे? एन पी नवानी जी थे। और उत्तराखंड लोक सेवा आयोग का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? ये दोस्तों हरिद्वार में स्थित है। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग का मुख्यालय देहरादून में स्थित है, जबकि उत्तराखंड लोक सेवा आयोग का मुख्यालय हरिद्वार में स्थित है। और उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की स्थापना कब हुई थी? 14 मार्च 2001 को उत्तराखंड लोक सेवा आयोग यानी कि यूकेपीएससी की स्थापना हुई थी। यूकेपीएससी भी आप इसे कह सकते हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि उत्तराखंड के ग्राम विकास जलागम सचिव वर्तमान समय में कौन है? तो वर्तमान में उत्तराखंड के ग्राम विकास जलागम सचिव हैं कौन? मनीषा पवार जी। कौन है? मनीषा पवार जी हैं। अगला प्रश्न, उत्तराखंड में बद्रीनाथ केदारनाथ मंदिर समिति के अध्यक्ष कौन है प्रेजेंट टाइम पे? तो यह है मोहन प्रसाद थपलियाल जी। कौन है? मोहन प्रसाद थपलियाल जी हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, वर्तमान में राज्य विधि आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है या कौन है? तो यह है दोस्तों धर्मवीर शर्मा कोक जी, जिन्होंने न्यायमूर्ति राजेश टंडन जी का स्थान लिया है। तो वर्तमान में राज्य विधि आयोग के अध्यक्ष कौन है? धर्मवीर शर्मा कोक जी हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों ये कभी बोलते हैं कि विधि आयोग की राज्य में आवश्यकता नहीं है, लेकिन फिर भी अभी अभी मैं एक जनवरी में ये एक आर्टिकल पढ़ा था कि धर्मवीर शर्मा कोक जी को राज्य विधि आयोग का अध्यक्ष बनाया गया है। तो वहीं से मैंने डिटेल ले ली है कि राज्य विधि आयोग का अध्यक्ष कौन है वर्तमान में, यह है धर्मवीर शर्मा कोक जी। और इन्होंने किसका स्थान लिया है? इससे पहले कौन थे? राजेंद्र सॉरी राजेश टंडन जी इससे पहले राज्य विधि आयोग के अध्यक्ष थे। अगले प्रश्न की बात करते हैं, उत्तराखंड के वर्तमान वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है या वित्त आयोग के, ये मैंने आपको बताई दिया, पांचवा वित्त आयोग चल रहा है जिसके अध्यक्ष कौन है? इंदु कुमार पांडे यानी कि आई के पांडे जी हैं। प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? वो थे आर के दर्जी थे। हाँ, और इससे पहले दोस्तों जो ये क्वेश्चन है, क्या राज्य विधि आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? धर्मवीर शर्मा कोक जी है, ठीक है। और पहले राज्य विधि आयोग के अध्यक्ष कौन थे पहले? ठीक है, तो ये भी कौन थे? धर्मवीर शर्मा जी ही थे, ठीक है। पहले भी कौन थे? धर्मवीर शर्मा जी ही थे, ठीक है, याद रखना है आपको, ठीक है। अगला प्रश्न की बात करते हैं, पांचवें वित्त आयोग तो हो गया। अगला, उत्तराखंड कार्मिक विभाग के वर्तमान में सचिव कौन है? तो यह है अरविंद ह्यांकी जी। इससे पहले उत्तराखंड कार्मिक विभाग की जो वर्तमान सचिव थी वो कौन थी? राधा रतुड़ी जी है, राधा रतुड़ी जी थी, लेकिन वर्तमान में राधा रतुड़ी जी को रिप्लेस कर दिया है अरविंद ह्यांकी जी ने। और अरविंद ह्यांकी जी इससे पहले कुमाऊं कमिश्नर थे, लेकिन वर्तमान में ये कार्मिक विभाग के सचिव बन गए हैं, ठीक है, कार्मिक विभाग के सचिव बन गए हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला हमारा प्रश्न है कि उत्तराखंड विद्युत नियामक आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो यह है भगवती प्रसाद पांडे जी। उत्तराखंड विद्युत नियामक आयोग के वर्तमान अध्यक्ष हैं कौन? भगवती प्रसाद पांडे, बी पी पांडे जी। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष कौन है दोस्तों? यह है प्रेमचंद अग्रवाल जी। प्रेमचंद अग्रवाल जी उत्तराखंड के वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष हैं। और उत्तराखंड के लोकसभा उपाध्यक्ष कौन है दोस्तों? यह है रघुनाथ चौहान जी। तो लोकसभा अध्यक्ष प्रेमचंद अग्रवाल जी और लोकसभा उपाध्यक्ष कौन है? वह है रघुनाथ चौहान जी, याद रखना आपको, ठीक है। अब यहीं से दोस्तों, सॉरी ये लोकसभा नहीं होगा दोस्तों, विधानसभा होगा, सॉरी सॉरी ये विधानसभा होगा, ये भी विधानसभा होगा, ठीक है, उत्तराखंड विधानसभा, सॉरी वो लोकसभा हो गया, ठीक है। तो विधानसभा कर लीजिएगा इसे आप। उत्तराखंड विधानसभा के वर्तमान समय के अध्यक्ष कौन है? प्रेमचंद अग्रवाल जी। अब दोस्तों अगर आपसे यहीं पे प्रश्न पूछा जाता है कि प्रथम विधानसभा के अध्यक्ष कौन थे, तो प्रथम विधानसभा के अध्यक्ष कौन दोस्तों? वो थे प्रकाश पंत जी, प्रकाश पंत जी। लेकिन ये प्रथम किस विधानसभा के? अंतरिम विधानसभा के थे, जो बिना चुनाव के चुने गए थे। प्रथम निर्वाचित विधानसभा के अध्यक्ष पूछा जाएगा तो हो जाएंगे हमारे कौन? यशपाल आर्य जी। अगर आपसे नॉर्मली पूछा जाता है कि प्रथम राज्य के प्रथम विधानसभा के अध्यक्ष कौन थे? तो वो थे प्रकाश पंत जी। अगर पूछा जाता है कि निर्वाचित कौन थे तो यशपाल आर्य जी आपको याद रखना है, ठीक है। और वर्तमान में कौन है विधानसभा अध्यक्ष? वो है प्रेमचंद अग्रवाल जी। और वर्तमान में विधानसभा उपाध्यक्ष कौन है दोस्तों? वो है रघुनाथ चौहान जी, याद रखना है। और अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, वर्तमान में विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष कौन है? तो वो है प्रीतम सिंह जी नेता प्रतिपक्ष है। इससे पहले इंदिरा हृदयेश जी नेता प्रतिपक्ष थी, लेकिन इनके अभी हाल ही में मृत्यु हो गई, जिसके बाद में नेता प्रतिपक्ष प्रीतम सिंह जी को बनाया गया है, जिन्होंने इंदिरा हृदयेश का स्थान लिया है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, उत्तराखंड कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष कौन है प्रेजेंट टाइम पे? तो ये है कौन? गणेश गोदियाल जी उत्तराखंड कांग्रेस के वर्तमान समय पे प्रदेश अध्यक्ष हैं, ठीक है। और यहीं पे आपको बताना है दोस्तों कि बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बीजेपी यानी कि भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष कौन है? इससे पहले तीरथ सिंह रावत जी के मंत्रिमंडल में मैंने आपको इसका आंसर बताया था। अगला क्वेश्चन, वर्तमान में उत्तराखंड राज्य के मुख्यमंत्री कौन है? पुष्कर सिंह धामी जी हैं, जो कि खटीमा विधानसभा से चयनित होकर आए हैं और ये उत्तराखंड के क्या हैं, ग्यारहवें मुख्यमंत्री हैं। तो जितने भी इंपोर्टेंट दोस्तों आपके विभाग थे जो कि एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है जिन विभागों से या जिन विभागों की नियुक्ति के संबंध में, वो मैंने आपको बता दिया है। अब दोस्तों देखिए, इससे पहले मैंने आपको एक मंत्रिमंडल बता, बनाया था, बताया था, जो कि था हमारा तीरथ सिंह रावत जी का मंत्रिमंडल, जो कि मार्च में गठित हुआ था। लेकिन आपको बताइए तीरथ सिंह रावत जी की को हटा दिया गया मुख्यमंत्री पद से, और अभी वर्तमान में हमारे मुख्यमंत्री कौन है? पुष्कर सिंह धामी जी है। तो पुष्कर सिंह धामी जी ने भी अपना एक नया मंत्रिमंडल बना रखा है और इस मंत्रिमंडल के बारे में हम एक अलग सी वीडियो में बात करेंगे। लेकिन यहाँ पर मैं आपको कुछ क्वेश्चंस करवा दे रहा हूँ इस मंत्रिमंडल के संबंध में, जो कि अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं, वरना मैं अगली वीडियो में जो नया मंत्रिमंडल है, पुष्कर सिंह धामी जी का नया मंत्रिमंडल है कि वर्तमान में कौन सा, कौन किस पद पर नियुक्त है, या कृषि मंत्री कौन है, वित्त मंत्री कौन है, शिक्षा मंत्री कौन है, इस प्रकार के जो प्रश्न होते हैं जो एग्जाम में बहुत बार दोस्तों पूछे जाते हैं, उनको हम अगली वीडियो में कवर अप करेंगे। लेकिन यहाँ पर भी मैं आपको कुछ कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट्स इसके संबंध में बता देता हूँ, ठीक है। वर्तमान में उत्तराखंड राज्य के मुख्यमंत्री कौन है? पुष्कर सिंह धामी जी हैं। इसमें दोस्तों मैं आपको बस कुछ कुछ प्रश्न बता रहा हूं, लेकिन आगे आने वाली वीडियो जो हमारा एक से दो दिन में मैं अपलोड कर दूंगा, उसमें मैं आपको प्रेजेंट टाइम के मंत्रिमंडल के बारे में बताऊंगा। और दोस्तों ये जो तीन वीडियो रहेंगी ना, करंट अफेयर्स के सारे महीनों की वीडियो, और जो ये उत्तराखंड में कौन क्या है वाली वीडियो, और इसी के साथ में एक जो मैं मंत्रिमंडल वाली वीडियो बनाऊंगा, वहां से आपको एग्जाम में चार से पांच प्रश्न देखने को मिल जाएंगे इन पूरी सीरीज से। तो आपको ये सीरीज पूरी अच्छी तरीके से देखनी है। और दोस्तों अगर आप लोग प्रैक्टिस सेट लगाना चाहते हैं तो आप प्ले स्टोर से हमारी Application जरूर डाउनलोड कर लें। Application पे आपको प्रैक्टिस सेट्स मिल जाएंगी, कोर्सेज भी मिल जाएंगे अगर आप वहाँ पे डिटेल्स में उत्तराखंड या हिंदी को पढ़ना चाहते हैं तो। चलिए बात करते हैं उत्तराखंड राज्य के वर्तमान में गृह मंत्री कौन है दोस्तों? ये है पुष्कर सिंह धामी जी। मुख्यमंत्री भी कौन है? पुष्कर सिंह धामी है। वित्त मंत्री भी कौन है? पुष्कर सिंह धामी जी है। और गृह मंत्री भी कौन है? पुष्कर सिंह धामी जी भी है। इन्होंने अपने पास में लगभग लगभग दोस्तों बारह विभाग रखे हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ ये सुराज, भ्रष्टाचार उन्मूलन एवं जनसेवा विभाग भी किसके अंतर्गत है? वो भी पुष्कर सिंह धामी जी के अंतर्गत ही है, ठीक है। अगला, सूचना मंत्री कौन है? वो भी पुष्कर सिंह धामी जी हैं। न्याय मंत्री कौन है उत्तराखंड राज्य के? वो भी पुष्कर सिंह धामी जी ही हैं, जिसके बारे में हम आगे डिटेल से बात करेंगे। वर्तमान में उत्तराखंड राज्य के शिक्षा मंत्री कौन है? तो अरविंद पांडे जी ही शिक्षा मंत्री हैं, पहले भी थे। उत्तराखंड राज्य के खेल मंत्री कौन है? तो अरविंद पांडे जी ही हमारे क्या है, उत्तराखंड राज्य के खेल मंत्री भी हैं। उत्तराखंड राज्य के स्वास्थ्य मंत्री कौन है? यह है डॉक्टर धन सिंह रावत जी के हैं, स्वास्थ्य मंत्री हैं। उत्तराखंड के परिवहन मंत्री कौन है वर्तमान समय में? तो यशपाल आर्य जी वर्तमान समय में उत्तराखंड के परिवहन मंत्री हैं। अगला प्रश्न है कि वर्तमान में उत्तराखंड के सुराज भ्रष्टाचार उन्मूलन एवं जनसेवा विभाग के मंत्री कौन है? वो है पुष्कर सिंह धामी जी। उत्तराखंड के वर्तमान में कृषि मंत्री कौन है? सुबोध उनियाल जी हैं। और उत्तराखंड राज्य के वर्तमान में ऊर्जा मंत्री कौन है? ये है हरक सिंह रावत जी, ठीक है। तो इतने प्रश्न दोस्तों आप यहाँ से आज कर लीजिएगा, बाकी अगली वीडियो में हम लेकर आएंगे पुष्कर सिंह धामी जी का मंत्रिमंडल, और वो टॉपिक भी करंट अफेयर्स की दृष्टि से आपका बहुत महत्वपूर्ण है। पिछला तीरथ सिंह रावत जी का मंत्रिमंडल मैंने आपको बताया था दोस्तों, लेकिन उस मंत्रिमंडल में कुछ आपकी हेरफेर हो गई है, कुछ अधिकारियों के विभाग परिवर्तित हो गए हैं, जिस कारण हमें अब नए विभाग याद करने पड़ेंगे। तो वो विभाग हम याद करेंगे अपनी अगली वीडियो में। और आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो दोस्तों तो वीडियो को शेयर जरूर करें, अपने अधिक से अधिक लोगों को हमारे चैनल के बारे में बताएं। और चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, बेल आइकन भी जरूर दबा लें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलते रहें। और दोस्तों यूट्यूब पे मेरे द्वारा कई सारा कंटेंट अपलोड किया गया है, आप उस कंटेंट को जरूर देख लें, बहुत अच्छा कंटेंट है, आपको एग्जाम में निश्चित ही कहीं हद तक वो फायदा देगा। और आपके जो आगामी एग्जाम्स हैं, Vdo vpdo, कनिष्ठ सहायक, सचिवालय सुरक्षाकर्मी, पटवारी, लेखपाल, ये सितंबर से लेकर दिसंबर के बीच में हो जाने हैं। तो इस बीच दोस्तों अच्छी तैयारी कीजिए। ऑल the best, आप सभी लोगों को धन्यवाद।